कुंभ राशि के लिए साल 2024 में लव लाइफ कैसी होने वाली है, यानी आपका प्रेम जीवन कैसा होने वाला है, आज की इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं चैनल के साथ। तो नया वर्ष शुरू होने वाला है। सबसे पहले तो आप सभी को इस नए वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। देखिए, कुंभ राशि के जातकों के लिए प्रेम और रिश्ते दोनों में अलग तरह से दृष्टिकोण होता है। कभी अपने पार्टनर में प्रेमी से ज़्यादा एक दोस्त की तलाश करते हैं और कभी पार्टनर के साथ हमेशा एक दोस्त की तरह व्यवहार करते हैं। ऐसे में ये नया साल कुंभ राशि के जातकों के लिए प्रेम राशिफल के हिसाब से कैसा रहेगा, क्या चीज़ें आपके लिए ज़्यादा अच्छी रहेंगी, क्या इस वर्ष में जिन लोगों का विवाह नहीं हुआ है उनके लिए विवाह का योग बनेगा। अगर आप प्रेम जीवन में हैं, प्रेम जीवन में प्रेम विवाह करना चाहते हैं, प्रेम विवाह के लिए कौन सा महीना शुभ रहेगा, होगा या नहीं होगा, या फिर आपका जो लाइफ पार्टनर है, जो विवाहित लोग हैं उनके जो पार्टनर है वो किस तरह से आपके लिए इस वर्ष के लिए रहने वाला है, तो सारी जानकारी आपको विस्तार से मिलेगी। इसलिए अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो जल्दी से कर लें। तो देखिए, इस वर्ष में हम पहले छः महीने के अगर देखें, जनवरी से और जून तक की, तो आपके पार्टनर के लिए काफ़ी अच्छा ये छः महीने रहने वाले हैं, क्योंकि इस राशि के जो जातक हैं वो मजबूत रिश्ते बनाने में अपने पार्टनर के साथ ज़्यादा जुड़े रहेंगे, काफ़ी ज़्यादा जुड़ाव रहेगा, बहुत ही मधुर संबंध आपके रहेंगे आपके जीवन साथी के साथ, आपके प्रेम जीवन में। आपका प्रेम जीवन कह लो या आपका जीवन साथी कह लो, वैवाहिक जीवन में आनंदमय पल बिताएंगे और काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन महसूस कर पाएंगे एक दूसरे के लिए। देखिए, जब दूसरी छमाही आएगी तब क्या होगा कि आप अपनी इच्छाओं को प्रभावी ढंग से व्यक्त नहीं कर पाएंगे, यानी आपको जो चाहिए वो आप सामने नहीं बोलेंगे, लेकिन नोकझोंक चलती रहेगी। और ऐसी स्थिति में क्या होगा, नोकझोंक बढ़ जाती है, विवाद की स्थिति पैदा हो जाती है, क्योंकि आप अपनी जो बातें हैं उनको खुलकर नहीं कह पाते हैं। तो ये चीज़ें थोड़ा सा यहाँ पर आपको अवॉइड करनी होंगी। पार्टनर के साथ इस वर्ष में ओवरऑल देखें तो देखिए अच्छा समय बिताने का योग बिल्कुल है और आपको अपने रिश्ते को मजबूत करने के लिए अवसर भी काफ़ी अच्छे मिलेंगे। लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कुंभ राशि के जातकों के साथ कि छोटी-छोटी बातों पर प्रेमी से, जीवन साथी से मतभेद पैदा हो जाता है और वही मतभेद तीखी बहस में परिवर्तित हो जाता है। और यदि आप और आपका पार्टनर संवाद करते हैं और धैर्य से दिमाग को शांत करके चीज़ों को सुलझाते हैं तो आसानी से इन चीज़ों को दूर कर सकते हैं और अपने वर्ष को बहुत ही ज़्यादा शुभ बना सकते हैं, बेहद खुश मिजाज बना सकते हैं।
अपनी भावनाओं को व्यक्त करना अगर आपको मुश्किल लगता है तो आपको थोड़ा सा आत्मनिरीक्षण करना है, थोड़ा सा मेडिटेशन करना है और अपनी भावनाओं को व्यक्त करना है। जब तक आप अपने अंदर की बातों को बाहर नहीं निकालेंगे, अपने साथी के सामने व्यक्त नहीं करेंगे, तब तक उसे नहीं पता चलेगा कि आप उनसे क्या कहना चाहते हैं। बस आपको अपने बात करने के तरीके में सुधार करना है, अपनी भावनाओं के प्रति ईमानदार होने रह, रहना है और ये एक अच्छा मौका होगा जब आप अपनी बातों को उन तक पहुंचा सकते हैं। ये दोनों के लिए मायने रखता है, चाहे पुरुष है चाहे स्त्री है। इस साल शादी की योजना अगर बना रहे हैं, अविवाहित जातक हैं इस राशि के, तो इस महीने के जो पहले छः महीने होंगे वहाँ आपके लिए शादी के योग बन रहे हैं, क्योंकि प्रेम जीवन के लिए पहले छः महीनों में प्रेम विवाह होने का बहुत ही अनुकूल समय रहेगा। क्योंकि इस समय अवधि में एक तो आपके तीसरे भाव में गुरु बृहस्पति रहेंगे और महीने की शुरुआत में मार्गी भी रहेंगे। एक मई को इनका राशि परिवर्तन होगा जो आपके चौथे भाव में रहेंगे, तो थोड़ी बहुत बाधाएं देखने को मिल सकती हैं। घर परिवार से जुड़ी हुई हो सकता है परिवार का कोई सदस्य बाधाएं डालने लगे, प्रेम विवाह में ना हो पाए, वो बहुत ज़्यादा मशक्क़तें करनी पड़े, तो ये चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन काफ़ी अच्छा है। देखिए इस वर्ष में कुंभ राशि वाले जातक हैं ना, अपने पार्टनर की ज़रूरतों और भावनाओं को समझने में अगर कामयाबी हासिल करते हैं तो बेहद तरीके से मैं कह सकती हूँ ये वर्ष आपके रिश्ते को बेहतर बनाएगा। अपने रिश्ते को बहुत आकर्षक आप बना सकते हैं, एक दूसरे की बॉन्डिंग को आप बहुत अच्छा सा बना सकते हैं। इस वर्ष में, इस साल में आप कुंभ राशि के जो जातक हैं इनके लिए कोई विदेश यात्रा का योग भी बना हुआ है जो कि विवाह के बाद का है, यानी आपका विवाह होता है तो आप विदेश यात्रा भी कर सकते हैं। ये रोमांटिक आपका एक वीकेंड होगा, आप घूमने जा सकते हैं, डेट हो सकती है, कैंडल लाइट डिनर, सारी चीज़ें आपको अपने हिसाब से दिखने वाली हैं, अपने हिसाब से मिलने वाली हैं। और अगर आप प्रेम जीवन में हैं तो जो महीने वर्ष के शुरुआती चार महीने होंगे इनमें आप अपने उस पार्टनर को, होने वाले पार्टनर को अपने माता पिता से मिलवा सकते हैं, शादी के बारे में बातचीत कर सकते हैं और अपने विचारों से हर तरीके से आपको बस अपने जो पार्टनर है ना उसके प्रति वफादार होना है, ईमानदार होना है, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तब आप समझ लीजिए कि चीज़ें और भी ज़्यादा बिगड़ सकती हैं। तो इसीलिए आपको यहाँ इन चीज़ों के लिए भी सावधानी अच्छे से ज़रूर रखनी होगी। वाकई में अगर आप, आप अपने प्रेम जीवन को अपने तरीके से जीना चाहते हैं, अच्छे से करना चाहते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ जो शुरुआती अगर मैं देखूं तो सूर्य और मंगल ये दोनों क्या करेंगे कि दोनों के बीच में प्रेम की गर्माहट बढ़ाएंगे जैसे ही वर्ष की शुरुआत होगी। लेकिन ये गर्माहट प्रेम संबंध में बढ़ेगी और कहासुनी में भी बढ़ेगी, तो बस थोड़ा सा संयम की आवश्यकता है और कुछ नहीं है।
जहां आपने संयम रख लिया वहीं ज़्यादा चीज़ें अच्छी होंगी। तो थोड़ा सा धैर्य से काम लेना होगा बस, बाकी चीज़ें अच्छी हैं। फरवरी और मार्च के महीने में बहुत अच्छी स्थितियां आपके लिए रहेंगी। फरवरी और मार्च के महीने में बहुत अधिक आप रोमांटिक रहेंगे, क्योंकि यहाँ जो है दो ग्रह बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देंगे, शुक्र हो गया और बुध हो गए। जो आपके रिश्तों में समस्याएं थी उन समस्याओं को दूर कर देंगे, प्रेम भी बढ़ेगा, रोमांच के भी भरपूर मौके मिलेंगे और एक दूसरे के ज़्यादा करीब आप रह पाएंगे और तभी आपके शादी विवाह की बातें भी इस समय चल सकती हैं। इस राशि के स्वामी इरादों के पक्के होते हैं, क्योंकि शनि आपके राशि के स्वामी हैं, जिनसे प्यार करते हैं, रिश्ता भी निभाते हैं और पूरी तरह से अपना बनाने की कोशिश भी करते हैं। तो ये अपना बनाने की जो कोशिश है, यानी प्रेम विवाह करने की जो कोशिश रहेगी, ये बड़ी अच्छी है। और यहाँ देखिए, मैं अगर पिछले छः महीने की अगर बात करूँ तो यहाँ जून से लेकर जुलाई का महीना बहुत अच्छा है, नवंबर का महीना बहुत अच्छा है। यहाँ इनमें आपके लिए जो प्रेम विवाह के योग हैं, प्रेम संबंध बहुत अच्छे रहेंगे। और इस वर्ष में मैं ये बिल्कुल कह सकती हूँ कि इस वर्ष में आप अपने विवाह का प्रस्ताव अपने पेरेंट्स के सामने रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ आपके प्रेम विवाह के योग बन रहे हैं। तो जो महीने मैंने बताए हैं आपको, उन महीनों में आप ज़रूर ट्राई करें, वो महीने आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उत्तम रहने वाले हैं, बहुत ही ज़्यादा उत्तम रहेंगे। अब इस दौरान क्या होगा, विवाहित लोगों की मैं बात करूं तो देखिए अप्रैल का महीना जो है, इस महीने में आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है अपने जीवन साथी के साथ किसी भी तरह की उल्टी सीधी बातें ना करें, क्योंकि ये आपके लिए उत्तम रहेगा, वरना रिश्तों में एक दरार अगर पड़ जाए तो मुश्किल हो जाता है उसे भरना। तो थोड़ा सा ध्यान आपको ज़रूर रखना होगा। बाकी ओवरऑल अगर मैं कहूँ तो ओवरऑल मैं कहूँगी कि ये जो वर्ष है, ये वर्ष आपके लिए अच्छा है। इस वर्ष में मार्च का महीना, जुलाई का महीना, फरवरी का महीना और नवंबर का महीना, ये आपके विवाह को बनाने का कार्य करेंगे, प्रेम विवाह को। और अविवाहित जातकों के लिए भी ओवरऑल हम कहेंगे अच्छा ही महीना ये वर्ष रहने वाला है, बहुत ही अच्छा रहने वाला है। अब आप अपने रिश्तों को कैसे संवार सकते हैं, लव लाइफ के लिए मैं आपको उपाय बताने वाली हूँ जो बहुत अच्छे से काम करेंगे। जो चीज़ें आपके लिए शुभ नहीं हैं उनको भी वो आपके लिए अच्छा बनाने की कोशिश करेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, जब भी आप सुबह को घर से बाहर निकलेंगे हमेशा सौंफ खाकर बाहर निकलें। याद रखें इन चीज़ों को, छोटी छोटी चीज़ें हैं लेकिन बहुत महत्वपूर्ण हैं। और शनिवार के दिन आप राहु के बीज मंत्र का जप ज़रूर करें। ओम राव राहवे नमः, इस मंत्र का जप आपको प्रत्येक शनिवार को करना है। और अपना जो आपके घर में जो लिविंग रूम है उसके दक्षिण पश्चिम कोने में सेंधा नमक आप ज़रूर रखते हैं, या सेंधा नमक वाले लैंप आते हैं ना, बहुत पॉजिटिव होते हैं, वास्तु के हिसाब से, तो आप वो लैंप ज़रूर रखें। बहुत अच्छा रिजल्ट आपको अपने प्रेम जीवन में और वैवाहिक जीवन में दोनों में ही देखने को मिलेगा। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर।